नमस्कार साथियों, CBVikal ITI guru में आप सभी का स्वागत है। ITI Trainee Verification में डीजीटी ने तीन बड़े अपडेट जारी किए हैं। आपको दोस्तों बता दें कि ट्रेनी वेरिफिकेशन में बहुत लोगों को समस्याएं हो रही हैं, जिसमें बहुत सारा समस्या ये है कि किसी का लिंक नहीं आया है, किसी का आधार प्रॉब्लम है या फिर किसी का कोई अन्य प्रॉब्लम है, तो उन सभी का जो है सोल्यूशन डीजीटी ने निकाल दिया है और तीन बड़े अपडेट जारी कर दिए हैं। इसमें दोस्तों जो जैसे किसी का लिंक नहीं आया है तब भी आप ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कर सकते हैं, आधार में कोई प्रॉब्लम है तब भी ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कर सकते हैं, या फिर कोई जो है अन्य कोई प्रॉब्लम है तो उसके द्वारा जो है अपना ट्रेनिंग वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। अब चलिए आपको दिखाते हैं वो तीन बड़े अपडेट कौन-कौन से आए हैं जिसके माध्यम से आप अपना ट्रेनिंग वेरिफिकेशन अच्छे से कर सकते हैं। दोस्तों जो तीन अपडेट आए हैं आपको इस ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगा, N C B T M I S पे आपको मिल जाएगा। आपको देखिए बता दे रहा हूँ, आपको अपने गूगल में आना है और यहाँ पे सर्च करना है, सर्च करना है N C V T M I S. आपको इतना सर्च कर लेना है। जैसे आप इतना सर्च करेंगे इसके बाद जो है आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे नया पेज ओपन होगा यहाँ पे देख लीजिए इस प्रकार से आपको यहाँ पे आ जाना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है आपकी यही ऑफिशियल साइट ओपन हो जाएगी। दोस्तों इस तरह से ओपन हो जाने के बाद आपको जो है यहाँ पे अब जो है आ जाना है अफिलिएशन अपडेट पे, और इसके बाद देखिए यहाँ पे तीन अपडेट यहाँ पे जारी हुए हैं। ये तीन जो है वीडियो अपडेट हुआ है, यहाँ पे तीन वीडियो आया है। आप इन वीडियो को देखिए और इसको जो है और अपना जो ट्रेनिंग वेरिफिकेशन जो भी आपका कंप्लीट नहीं हुआ है उसको कंप्लीट करने की कोशिश करिए। अगर फिर भी नहीं होता है तो आप जो है अपने कॉलेज में संपर्क करिए, क्योंकि जो भी सोल्यूशन जैसे मान लीजिए कि without link non Aadhaar process with SSC certificate, यानी आपके हाई स्कूल सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट जो है उसके आधार मतलब उसके आधार पर भी जो है आपका ट्रेनिंग वेरिफिकेशन हो जाएगा। और इसके बाद जो है दिया है विदाउट लिंक नॉन आधार, जैसे कि आधार जो है आपका है लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम है तो उसके द्वारा कर सकते हैं, लिंक नहीं आया है तो उसके द्वारा जो है आप जो है यहाँ पे कर सकते हैं। इसके लिए जो है जैसे लिंक नहीं आया तो आप ये वीडियो देख लीजिए, यहाँ पे जो है आप इसे डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा, बीस एम बी का है तो आप इसे आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद जो है वीडियो देखिए, ठीक है। अगर आप इसे कर ले, कर सकते हैं तो अच्छे से कर लीजिए, और जो है अगर नहीं कर पा रहे हैं तो अपने कॉलेज में संपर्क करिए, यहाँ पे आपका जो ट्रेनिंग वेरिफिकेशन वो हो जाएगा। और ये मार्च तो जो है ट्रेनिंग वेरिफिकेशन चलेगा, लास्ट मार्च तक चलेगा, तो आप अपना कर सकते हैं।